हाय गाइस, कैसे हो आप लोग? मेरा नाम है Prashant Jain, welcome to Prashant Jain shorts. आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं एक बहुत ही amazing fact check about the Kota coachings. कैसी है Kota Coachings, क्या होती है, मैं इस बारे में क्यों बता सकता हूं, मैं Kota का ही रहने वाला हूं, Kota Coaching की एक सक्सेस स्टोरी हूं और अभी Kota के अंदर ही पढ़ा रहा हूं। सो दोस्तों, मेरे जो पहले के जो वीडियोस हैं जहां पे मैंने करेक्ट एंड इनकरेक्ट रेफरेंसेस के बारे में बताया था, वहां पे बहुत मिक्स्ड रिस्पॉन्सेज आए और कुछ तो पोल्स अपार्ट आए। एक पर्टिकुलर पर्सन ने बोला कि यार क्यों इतना टेंशन ले रहे हो, अपना काम करो, ये तो फिक्शन है। कुछ लोगों ने बोला कि इसमें कहीं एक एक बात सच है। सो ये बिल्कुल ड्रास्टिकली अपोजिट uh, कुछ Reviews हैं। आप थोड़ा सा पीछे जाके देखिए और इस वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों, क्योंकि यहां पे मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कुछ फैक्चुअल बातें कि Kota कोचिंग्स के बारे में जो भी चीजें Kota Factory में बताई गई वो कितनी एक्यूरेट है या फिर कितनी इनएक्यूरेट है। सो गाइज, आप लोग खुद सोच के देखिए, कोई एक ओटीटी प्लेटफॉर्म होता है, वहां पे एक सिटी के नाम से, एक सिटी के नाम से एक टीवी सीरीज आती है, तो ये उस सिटी के पर्सन्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। आप खुद सोच के देखिए, अपने ऊपर लेके दीजिए, जो भी लोग मुंबई के लोग हैं, मुंबई डायरीज एक टीवी सीरीज है, मैं Kota का हूं, मुझे अगर कुछ भी चीजें ऐसी दिखेंगी जो गलत दिखाई जा रही है मेरे शहर के बारे में, so I have to make a voice. आप अपने ऊपर लेके देखिए इस चीज को, क्या आप लोग इसके लिए स्टेप्स नहीं उठाएंगे? मेरे हिसाब से आप लोग उठाएंगे। मेरे पास मंच है तो मैं उस मंच का प्रयोग करके आप लोगों तक मेरी बात पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं। एक और वीडियो अभी नेटफ्लिक्स ने रिलीज किया जिसके अंदर उन्होंने बताया एवरी कोचिंग सेंटर, ठीक है, कोई डिस्क्लेमर नहीं, कुछ नहीं कि इसमें बताई गई बातें गलत हो सकती हैं, इंटरटेनमेंट के लिए है, होगी इंटरटेनमेंट के लिए, बट आप खुद सोच के देखिए, अगर आप एक स्टोरी लेके आते हैं जिसके अंदर 50 टू 60% चीजें बच्चे रिलेट कर पा रहे हैं रियलिटी से, तो उनको कैसे पता चलेगा कि बाकी की 40% या 30% चीजें गलत है? कैसे पता चलेगा? मेरे हिसाब से कोई रीजन नहीं पता चलने का। तो उस वीडियो में कुछ चीजें हैं जो बहुत ही गलत है, बहुत ही सरप्राइजिंग है कि इस तरह की चीजें कोई कैसे बना सकता है, जबकि ऑडियंस को यह नहीं पता है कि क्या सही है क्या गलत है। सो, ये वीडियो है, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं नेटफ्लिक्स के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर, जहां पे वो बता रहे हैं एवरी कोचिंग सेंटर एवर, और Kota Factory का कास्ट है, तो हर एक पर्सन यही सोचेगा कि ये रियलिटी है Kota Coaching सेंटर्स की। सो स्टार्ट होता है, एक बच्चा समोसा फोड़ रहा होता है, आप लोग देखिएगा वीडियो। कुछ चीजें, कुछ डायलॉग्स हैं जो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा। We just make money, ठीक है, इसमें यह बताया जाता है कि एक पर्सन है जो आप लोगों को अनरियलिस्टिक चार्ट्स दिखाते हैं और वो बोलते हैं कि भाई हमारा काम है केवल पैसा बनाना। दोस्तों, आप अपने सीनियर से पूछ के देखिए जो Kota Coaching से निकले हैं, एक चीज जो बिल्कुल हाईलाइट नहीं की गई और जो सबसे ज्यादा हाईलाइट की गई है वो मैं आप लोगों को बताता हूं। जो चीज हाईलाइट नहीं की गई वो ये है कि Kota में पढ़ने वाला जो बच्चा होता है, ये मैक्सिमम students बोलते हैं कि उन्होंने जो अपनी जिंदगी के सबसे बेस्ट टीचर्स देखे वो Kota Coaching के होते हैं या फिर किसी भी कोचिंग के होते हैं जहां पे भी वो रहते हैं। स्कूल टीचर्स इतने अच्छे नहीं होते, क्योंकि अगर स्कूल टीचर्स बहुत अमेजिंग होते तो इस तरह के पैरेलल सिस्टम की हमें कोई रिक्वायरमेंट ही नहीं होती। अगर ऑफिस प्रोफेसर्स की हम लोग बात करें, मैं खुद आईआईटी बॉम्बे से हूं, मैंने आईआईटी बॉम्बे के प्रोफेसर देखे, they are very very good, education wise बहुत अमेजिंग है, बहुत ही ज्यादा बढ़िया है। बट क्या उनका टीचिंग एप्टीट्यूड बहुत अमेजिंग होता है कि वो बच्चों का अटेंशन ग्रैस्प कर सके? It is a very difficult task. तो आप मैक्सिमम स्टूडेंट से पूछेंगे तो वो लोग यही बोलेंगे कि जो उनके बेस्ट टीचर्स हैं ना वो Kota के ही रहे हैं। और फिर उसके अंदर ये चीज आती है कि भाई अनरियलिस्टिक जो स्टैट्स दिखाएंगे कि भाई Kota में मतलब 0.92% जेई में सिलेक्शन होता है, मगर Kota में आने वालों में हर 100 में से 5 बच्चे सेलेक्ट हो जाते हैं। तो ये कुछ रियलिटीज हैं जो कोचिंग्स दिखाती हैं, बट उनमें से एक भी चार्ट अनरियलिस्टिक नहीं होता। अतरंगी स्कीमिंग सेंटर यहां पे लिखा हुआ है, तो बच्चे तो यही सोचेंगे कि भाई Kota में अननेसेसरी सपने दिखाए जाते हैं, राइट। और Kota में केवल एक चीज है कि पैसा बनाया जाता है। मुझे आप बताएं, को, कोई भी बिजनेस होता है, कोचिंग सेंटर क्या बिजनेस नहीं है? कौन मानता है कि बिजनेस नहीं है? बिल्कुल है। वैल्यू क्रिएशन क्या नहीं होती है यहां पे? मेरे हिसाब से तो बिल्कुल होती है। आप लोग मैक्सिमम स्टूडेंट से पूछ सकते हैं, वो कुछ ना कुछ गेन करके यहां से जाते हैं, लड़ना सीख जाते हैं, अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकल के एक शहर में रहते हैं और यहां के जो स्ट्रगल्स हैं उन स्ट्रगल से उनका कैरेक्टर बिल्ड होता है। यहां से निकला हुआ चाहे हर एक बच्चा आईआईटीएन ना हो, बट हर एक बच्चा फाइटर जरूर बन जाता है। सो, ये चीज क्या Kota को क्रेडिट नहीं मिलनी चाहिए? मेरे हिसाब से मिलनी चाहिए। तो ये चीज बहुत ही इसमें गलत दिखाई गई कि भाई एक अतरंगी चार्ट दिखा के आप लोग को लुभाया जाता है और ये बोला जाता है कि भाई 100% सिलेक्शन आप लोग को मिलेगा। फिर ये देखिए, until the time you verify these fake certificates made by my nephew. यहां पे टॉल क्लेम्स किए जाते हैं कि फैकल्टीज की क्रेडिबिलिटी बहुत अमेजिंग होती है। मेरे हिसाब से यहां पे Kota के अंदर कोई फेक क्लेम्स नहीं करता। मैं बात कर रहा हूं कोचिंग सेंटर्स की, मैं उन लोगों की बात नहीं कर रहा जो जिनके पोस्टर्स वॉल्स पे लगे हुए होते हैं कि अगर आपके आप मेरे यहां पे पढ़ेंगे और अगर सिलेक्शन नहीं हुआ तो दुगना पैसा वापस। इस तरह की चीजें कोचिंग सेंटर्स नहीं करते। छोटे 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 पेटी जो इंस्टीट्यूट्स होते हैं या फिर ट्यूशन सेंटर्स होते हैं वो लोग ये काम करते हैं। कोचिंग्स ऐसा नहीं करती। कोचिंग्स के अंदर जो भी लोग होते हैं वो इस चीज का बहुत ज्यादा ध्यान रखते हैं कि वो क्या पब्लिश कर रहे हैं। मैं खुद जैसे ऑल इंडिया रैंक 42 हूं, आप लोग देख सकते हैं, आप लोग यूट्यूब पे या फिर जीमेल पे या फिर गूगल पे सर्च कर सकते हैं कि क्या मेरी रैंक थी, आईआईटी बॉम्बे से मैं पढ़ा हुआ हूं या नहीं हुआ। आप लोग ये सब चीजें वेरीफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो पॉइंट ये है कि ये जो फेक सर्टिफिकेट वाली बात है ना, ये बिल्कुल गलत है।
जो भी कोचिंग सेंटर्स में बताया जाता है, क्लेम किया जाता है, वो 101% ट्रू होता है in terms of the qualification of faculty members. एक चीज जो कुछ फॉल्स uh, इंफॉर्मेशन होती है वो ये जरूर होती है, ये मैं मानता हूं कि एक स्टूडेंट होता है, दो तीन कोचिंग से कॉमन होता है, एक स्टूडेंट ने कहीं से पढ़ाई की है, कहीं से टेस्ट सीरीज ली है, कहीं से डिस्टेंस लर्निंग पे रिवीजन किया है, तो वो चीजें ऑडियंस को इतना अच्छे से पता नहीं पर चल पाती, बट ये जग जाहिर है, ये सबको पता है। बट ये चीज लोगों को नहीं पता थी। लोग तो यही मानेंगे ना कि ये रियलिटी है कि यहां पे फेक सर्टिफिकेट्स यूज होते हैं और जो टीचर्स होते हैं वो अपने फेक सर्टिफिकेट्स बताते हैं कि भाई ये फेक क्वालिफिकेशन है। Kota के अंदर दोस्तों PAN IIT Club है। PAN IIT Club का मतलब ये होता है जहां पे आईआईटीएंस जुड़ते हैं, उसमें 500 से ज्यादा मेंबर्स हैं। एक छोटे से शहर में 500 से ज्यादा आईआईटीएंस रहना क्या बड़ी बात नहीं है? इतनी क्वालिटी लोग यहां पे रहते हैं। तो मेरे हिसाब से ये जो क्लेम है ये भी बहुत ही गलत था, जो नहीं दिखाना चाहिए, क्योंकि ऑडियंस को नहीं पता चलेगा कि क्या सही है क्या गलत। फिर उसके बाद how many FDs and kidneys we need to sacrifice now. अब देखिए ठीक है, एफडीज मैं मानता हूं लोग तोड़ते हैं, लोन लेते हैं, बट ये जो स्टेटमेंट है ना, जो ये आईफोन से रिलेटेड जो स्टेटमेंट है, उसको यहां पे डालना एंटरटेनमेंट के लिए, ठीक है। पॉइंट ये है, आपने कहीं नहीं बोला कि जो हम डायलॉग्स बोल रहे हैं ऐसा नहीं होता है। आप एक शहर के बारे में बता रहे हैं, एक रियल स्टोरी के 50 टू 60% रेफरेंसेस ले रहे हैं, उसके बाद आप इस तरह के डायलॉग्स लिखते हैं, तो मेरे हिसाब से ये हर्टफुल है। लोग ऐसा सोचेंगे यार यार Kota कैसी जगह है यार, यहां पे लोगों के लोगों को अपने ऑर्गन्स बेच बे, मतलब बेचने पड़ जाते हैं अगर अपने बच्चों को पढ़ाना है तो। दोस्तों Kota ऐसी जगह नहीं है, मैं आप लोगों को बता दूं Kota बिल्कुल भी ऐसी जगह नहीं है। Kota में एक बहुत अच्छी पढ़ाई जाती है, एक बहुत अच्छी पढ़ाई कराई जाती है। Kota के अंदर आप लोगों को एक करिकुलम पढ़ाया जाता है, एक करिकुलम दिया जाता है, एक वर्किंग मेथोडोलॉजी है, ठीक है, और इस वर्किंग मेथोडोलॉजी को सब लोग यूज कर रहे हैं। आप मैक्सिमम ऑनलाइन सेंटर्स देख लीजिए, मैक्सिमम ऑनलाइन प्लेटफॉर्म देख लीजिए, सब लोग Kota के नाम को specially in JEE and NEET monetize करते हैं। सब लोग बोलते हैं, एक एक प्लेटफॉर्म आप लोग देख सकते हैं जो Kota के टीचर्स को, Kota के करिकुलम को अपने प्लेटफॉर्म पे लाने की कोशिश करता है। कुछ तो बात होगी ना, ऐसा तो है नहीं कि भाई आ, Kota से थाउजेंड्स में रैंक नहीं आती, टेन थाउजेंड में रैंक नहीं आती। जो बोलते हैं ना कि भाई बैंकर्स वर्सेस Rankers बैच बनते हैं, बनते हैं, मैं मना नहीं कर रहा, सब हाईलाइट की जाती है, ये भी सही चीज है, but this is the rule of marketing. जो पेरेंट्स को पसंद आएगा वही तो कोचिंग सेंटर्स दिखाएंगे। ये तो हर जगह होता है। आप लोग खुद सोच के देखिए, जब आप कुछ भी अमेजॉन पे सर्च करता है, इतनी डीप लिंकिंग होती है उन लोगों की कि आप कहीं पे भी जाएं, कुछ भी करें, तो आपको उसी पर्टिकुलर चीज के एडवर्टीजमेंट दिखते हैं। तो लोग जो इंटरेस्ट शो करेंगे उसी के हिसाब से मार्केटिंग होती है, ये रियलिटी है, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन आप लोगों ने देखा होगा कि प्रोडिजी इंस्टीट्यूट के अंदर ये बताया गया कि उन्होंने टॉप 50 में एक रैंक खरीदी। ये जो लास्ट में रैंक खरीदने का प्रक्रिया है ना, ये मेरे हिसाब से इनएक्यूरेट है। Kota के अंदर क्या होता है मैं आप लोगों को बता देता हूं। Kota के अंदर ऐसा होता है कि बहुत सारे students होते हैं जो अपना सिलेबस कंप्लीट करके किसी न किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट के साथ रिवीजन के लिए जुड़ते हैं ट्वेल्थ खत्म करने के बाद। इसको ऐसा देखा जाता है कि भाई एक पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट ने बच्चे तोड़ लिए या फिर इस बच्चे को खरीद लिया, ठीक है। अब देखो दोस्तों, अगर कोई भी खरीदारी होती है तो खरीदार जिसने खरीदा है और जो बिक रहा है वो दोनों इक्वल पार्टिसिपेंट है इस ट्रांजैक्शन के, ठीक है। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि Kota में रैंक खरीदी जाती है, ये तो मैं बिल्कुल भी नहीं मानता। बट students को ट्वेल्थ क्लास में क्या लाया जाता है Kota में अच्छी रैंक लाने के लिए, ये बिल्कुल सच है। बच्चे इलेवेंथ में या ट्वेल्थ के मिड में कहीं तक होते हैं, उनको लाया जाता है। और मेजरली ये चीज इससे डिराइव होती है कि उनको उस लेवल की क्वालिटी एजुकेशन नहीं मिल रही होती है जो Kota में प्रॉमिस की जाती है। और दूसरी बात ये कि जो ये हाई कैश रिवॉर्ड्स का जो सिस्टम है, ये Kota का क्या पर्टिकुलर है? नहीं। आप लोगों ने देखा था सीकर के एक इंस्टीट्यूट ने बीएमडब्ल्यू दी थी। दिल्ली बेस्ड इंस्टीट्यूट्स एक एक करोड़ तक का प्राइस देते हैं। ये भी प्रॉमिस करते हैं कि अगर आप कुछ स्टार्टअप खोलोगे आईआईटी में जाके तो उसमें हम आप इन्वेस्टमेंट करेंगे। आप देख सकते हैं, वेबसाइट देख सकते हैं, ठीक है। तो ये सब चीजें कोई Kota की पर्टिकुलर थोड़ी है, राइट। बट इस तरह से दिखाया गया है। क्या Kota Coaching Selection Guarantee करती है कि भाई हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा? ना। आप एक वीडियो ऐसा देख लीजिए, बता दीजिए जहां पे ऐसा होता है। Kota में यह बोला जाता है डंडे के जोर पे पढ़ाएंगे। एनवी सर का डायलॉग है, मैं एक पर्टिकुलर फैकल्टी मेंबर का नाम ले रहा हूं क्योंकि उनको सिनोनिमस माना जाता है Kota Factory के जीतू भैया से। डंडे के जोर पे पढ़ाएंगे, होमवर्क करवाएंगे, नोट्स बनवाएंगे, ये बात करते हैं। इस प्रोसेस को फॉलो करने की बात करते हैं। इस प्रोसेस को फॉलो करने के बाद ये बोलते हैं कि यार सिलेक्शन हो सकता है, आप सिलेक्शन के लिए एलिजिबल हो जाओगे। क्या उसके बाद भी सिलेक्शन होगा? कोई गारंटी नहीं है, कोई गारंटी नहीं देता। बट अगर आप ये सब चीजें नहीं करोगे तो सिलेक्शन नहीं होगा, ये पक्की बात है। बिल्कुल सही चीज है, बिल्कुल सही चीज है। आप खुद सोच के देखिए, अगर आप क्रिकेट का रेफरेंस लें, अगर आप लगातार नेट प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं तो क्या आप मैच में चलेंगे? बहुत कम चांसेस है, आपको करनी पड़ती है। उसके पीछे का जो हार्ड वर्क है, जो ग्राउंड वर्क है, वो सब चीजें आप लोगों को करनी पड़ती है। तो क्या Kota Coaching Selection Guarantee करती है? ऐसा उस वीडियो में दिखाया गया है कि क्या आप गारंटी करते हो? मेरे हिसाब से कोई भी ये नहीं बोल सकता। किसी भी इंस्टीट्यूट ने अगर इस तरह की गारंटी दी है तो वो गलत है। और मेरे हिसाब से Kota के जो अच्छे इंस्टीट्यूट्स हैं वो तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करते।
Kota no place for poor students, ये चीज भी एक आई है। बहुत सारे students ने इस पे कमेंट किया कि सर हम लोग तो आ, मतलब ऑनलाइन ही पढ़ लेंगे, अच्छे काफ़ी अच्छे अच्छे प्लेटफॉर्म्स आ गए, विच आई हंड्रेड परसेंट अग्री। मैं मानता हूं कि एजुकेशन डेमोक्रेटाइज होनी चाहिए और हर सेगमेंट की प्राइसिंग होनी चाहिए। हर सेगमेंट की, भाई जो पर्सन फाइव थाउजेंड अफोर्ड कर सकता है उसके लिए फाइव थाउजेंड का प्रोडक्ट होना चाहिए, जो पर्सन थर्टी थाउजेंड अफोर्ड कर सकता है उसके लिए थर्टी थाउजेंड का प्रोडक्ट होना चाहिए, और हर प्रोडक्ट में एक इनहेरेंट क्वालिटी होनी चाहिए। Kota का एक मॉडल है। Kota में आप आते हैं आते हैं हॉस्टल में रहेंगे, हॉस्टल के चार्जेस अलग हैं ऑब्वियसली, मतलब आप कहीं पे भी जाएंगे पढ़ने, अगर आप आईएएस के लिए भी पढ़ने जाते हैं, जैसे मैं दिल्ली गया था आईएएस के लिए पढ़ने के लिए, तो मेरा मैं एक फ्लैट में रहता था, उसमें एक रूम था मेरा, मेरा नाइन थाउजेंड रेंट था, था। अगर मेरे कुछ एम्बिशंस हैं उनको पाने के लिए मैं किसी पर्टिकुलर जगह जाऊंगा तो मुझे जाना पड़ेगा। और पॉइंट ये कि ये इतनी इंपॉर्टेंट चीज होती है कि मैं रिस्क नहीं ले सकता, राइट। अगर मैं अफोर्ड कर सकता हूं तो मैं वहां जाऊंगा और मैं अपने ड्रीम को जीने की कोशिश करूंगा। मैं इस मामले में अपने आप को लकी मानता हूं कि मैं लोकल Kota का ही था, मैंने बेस्ट ऑफ कोचिंग इंस्टीट्यूट के अंदर कोचिंग की और वहां से मैं सिलेक्शन पाया। बहुत सारे students थे, बहुत सारे मेरे दोस्त थे जो आईआईटीज में सेलेक्ट हुए, एनआईटीज में सेलेक्ट हुए, कुछ लोग प्राइवेट कॉलेजेस के अंदर सेलेक्ट होके बहुत अच्छा कर रहे हैं आज लोग, बट वो सब लोग एक चीज बोलते हैं कि यार अगर हम Kota आए तो हमें कुछ ना कुछ सीखने को मिला। रही बात पुअर students की, तो मैं एक इंस्टीट्यूट के एग्जाम्पल्स आप लोगों को देना चाहूंगा और ऐसे इंस्टीट्यूट के देना चाहूंगा जिससे अगेन आप लोग सिनोनिमस मानते हैं। जैसे बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि सर क्या Aimers Motion है, तो मैं एक ऐसे इंस्टीट्यूट के एग्जांपल देना चाहता हूं जिन्होंने बहुत सारी चीजें अपनी सीएसआर में की है, corporate social responsibility. Motion education आप लोगों को मैं बता दूं, आप उनकी वेबसाइट MEDS करके है, motion education development society, 550 plus JNV school में फ्री ऑनलाइन वीडियोस वो लोग देते हैं और टेस्ट कंडक्ट कराते हैं वहां पे। उसके बाद CFCL के जो गरीब बच्चे हैं, चंबल फर्टिलाइजर यहीं पे Kota के नियर बाय एक टाउन है, वहां पे जो गरीब बच्चे होते हैं उनको फ्री एजुकेशन ये लोग प्रोवाइड करते हैं। और ये एक एक एग्जाम्पल है, ऐसे बाकी सारे इंस्टीट्यूट्स के बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जो सालों से ये चीजें करते हैं। आप लोगों ने सुना होगा एक बच्चा था जो अपने फादर के साथ जेल में रहता था, उसने जेल से पढ़ाई की और एग्जाम क्लियर किया। वो बच्चा भी Kota का ही था, Kota के कोचिंग इंस्टीट्यूट में ही पढ़ता था। इस तरह की चीजें देखिए इसलिए हाईलाइट नहीं की जाती क्योंकि इसमें फन नहीं है, इसमें एडवेंचर नहीं है, इसमें एंटरटेनमेंट नहीं है। बट क्या आप लोगों को ये सारी बातें पता नहीं होनी चाहिए? मेरे हिसाब से आप लोगों को ये सारी की सारी बातें पता होनी चाहिए। क्या as a resident of Kota मेरी Responsibility ये नहीं है कि मैं इन सब चीजों को हाईलाइट करूं? बिल्कुल मेरी Responsibility है। Kota Factory सीजन वन के बाद इनफ एक डैमेज हुआ था Kota की इमेज को, मैं आप लोगों को बताता हूं, बहुत ज्यादा डैमेज हुआ। लोगों को लगने लगा कि सर ये Kota Factory में तो ये सारी चीजें दिखाई गई है, क्या ये चीज सच है? तो पिछली बार ऐसा कुछ भी हम लोगों ने काउंटर आर्ग्यूमेंट नहीं किया, बट मेरे हिसाब से एक आवाज जरूर उठानी चाहिए कि क्या चीज सही है क्या चीज गलत है। आप ये चीज बोल के निकल नहीं सकते कि ये फिक्शन।
राइट? Because अगर आप एक सिटी के नाम पे एक वेब सीरीज बना रहे हैं, 50 टू 60% रेफरेंसेस आप लोग करेक्ट जगह का ले रहे हैं, तो लोगों को बिल्कुल भी पता नहीं चल सकता कि क्या सही है क्या गलत है। बाकी मैं आप लोगों के जजमेंट पे छोड़ता हूं। मुझे पता है कि वीडियो थोड़ा सा बड़ा था, बट अगर आप लोगों ने यहां तक सुना तो धन्यवाद। इसी तरह के वीडियोस के लिए आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को हिट कर सकते हैं ताकि आप लोगों को लगातार नोटिफिकेशन मिलती रहे। Guys, this video is not made to hurt anyone. किसी भी ओपिनियन को हर्ट करने का मेरा कोई ओपिनियन नहीं है। I am just putting out my opinion what is true about Kota. Thank you.